हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे मैं channel the real study club में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे जो 3rdsemester वाले बच्चे हैं और जिनका कल political science का एग्जाम है, तो कुछ important questions है, important questions बताऊंगा कि जो कल आपके एग्जाम में आ सकते हैं political science वाले बच्चों के। ठीक है, हिस्ट्री वाले बच्चों को भी बताऊंगा, हिस्ट्री का भी कल एग्जाम है बहुत से बच्चों का। तो पहले political science वाले बच्चों को बता देता हूं कि कौन-कौन से important question हैं जिनके ऊपर आज आप स्टडी कर सकते हो और एग्जाम के समय कोई दिक्कत नहीं होगी। और उनमें से दोस्तों एक या दो क्वेश्चन जरूर आएंगे, कंफर्म है। बस आपके जो वर्ड हैं एक दो इधर उधर हो जाएंगे, वरना जो क्वेश्चंस हैं एक या दो आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे जो मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगा। ठीक है, तो उनके ऊपर स्टडी कर लेना आप लोग, एक दो क्वेश्चन जरूर आएंगे, कंफर्म कह रहा हूँ। ठीक है, और जो हिस्ट्री वाले बच्चे हैं उनके लिए भी अगली वीडियो जल्दी लेके आता हूँ। ठीक है, तो ये वीडियो है political science वाले बच्चों के लिए। तो कुछ important question आप लोग देख लीजिए अपने कि क्या-क्या कल एग्जाम में पूछा जाएगा और कौन-कौन से पूछे जा सकते हैं। ठीक है, एक दो क्वेश्चन जरूर कंफर्म है, आप इनके ऊपर स्टडी कर लेना क्योंकि एग्जाम के समय आपको कोई दिक्कत नहीं होगी फिर लिखने में। ठीक है, बच्चे फिर कमेंट करने लगते हैं तुरंत कि सर आंसर प्रोवाइड करवा दो, आंसर भी प्रोवाइड करवाऊंगा, बट आप लोगों को भी स्टडी करना जरूरी है। आप लोग स्टडी नहीं करोगे तो ऐसे नहीं, नहीं चलेगा काम, आप लोगों को स्टडी करना जरूरी है। ठीक है, तो इनके ऊपर स्टडी कर लेना जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ।
तो ये रहा आपका political science का question paper और ये यूनिक पेपर कोड आप मैच कर लेना। यूनिक पेपर कोड आपका सेम है, ठीक है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वही आपके एडमिट कार्ड पे भी यूनिक पेपर कोड दिया गया है। और ये आप सब्जेक्ट देख लो, political science 3rdsemester, ठीक है। तो ये आपका question paper है, इनमें से कंफर्म है, एक दो जरूर आएंगे। आपको मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ, आप उनके ऊपर स्टडी कर लेना, बुक्स download करके आप उनके ऊपर स्टडी कर लेना। अगर किसी बच्चे को बुक्स मिली है तो उसी में से स्टडी कर ले। तो क्वेश्चन देख लो पहले। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें, तुलनात्मक राजनीति विश्लेषण की प्रकृति और क्षेत्र का परीक्षण कीजिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के ऊपर स्टडी कर लेना। ठीक है, ये जो छः क्वेश्चन है, छः में से आप स्टडी कर लेना सारे सब्जेक्ट पे, तो इनमें से एक ना एक ज़रूर आएगा। ठीक है, अब सेकंड क्वेश्चन देख लो। दूसरा क्वेश्चन देखो दोस्तों, इसमें क्या लिखा हुआ है, सत-, सत्तावाद से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के साथ बताइए, बताएं कि कैसे सत्तावादी और लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था एक दूसरे से भिन्न है। तो ये क्वेश्चन भी रीड कर लेना, ठीक है, ये भी आ सकता है आपका, कंफर्म है, रिपीट हो सकता है। ठीक है, अब तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए, ब्रिटिश संसदीय प्रणाली की प्रमुख विशेषताओं को समझाएं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी रीड कर लेना। ये छः क्वेश्चन है, छः में से आप रीड कर लेना इन सभी के आंसर, और आपको इनमें से ज़रूर पूछेंगे। चौथा क्वेश्चन देखिए, अध्यादेशी प्रणाली की क्या फ़ायदे हैं, क्या आप इस कथन से सहमत हैं कि अध्यादेशी प्रणाली सरकार और राज्य को मजबूत नेतृत्व प्रदान करती है? तो ये भी रीड कर लेना। ठीक है, अब पांचवा देख लेते हैं, पांचवा क्या है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या लिखा हुआ है, चीन के विशेष संदर्भ में एक दलीय व्यवस्था की मुख्य विशेषताओं की चर्चा कीजिए। तो ये भी एक important question है, ये भी आपका रिपीट हो सकता है सेकंड टाइम। ठीक है, ये पिछली बार पूछा गया था, ये प्रीवियस सेमेस्टर का पेपर है, तो इस बार भी ये पूछा जा सकता है। अब छठा क्वेश्चन देख लीजिए, कनाडा की संघीय व्यवस्था की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, विवेचना कीजिए।
तो ये भी एक कंफर्म है कि पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप ये छः क्वेश्चन है, छः के ऊपर आप स्टडी कर लेना, एक ना एक ज़रूर है कंफर्म आएगा। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ दोस्तों, एक ना एक ज़रूर आएगा और ये हर बार पूछा भी गया है, एक ना एक ज़रूर क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इनके ऊपर स्टडी कर लेना, आपके एग्जाम के समय लिखने में दिक्कत नहीं देगा। और दोस्तों जो क्वेश्चन के आंसर होंगे वो भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा, तो बस चैनल को subscribe कर लेना जितने भी बच्चे हैं, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। चैनल subscribe करने के बाद में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी क्वेश्चन का आंसर होगा उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगी, ठीक है। Thank you.